हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं Harish Sahu, Abhipsa education for excellence में आपका स्वागत करता हूं बच्चों। हम जो है क्लास टेन साइंस का आज हम पढ़ने जा रहे हैं कौन चैप्टर बच्चों? चैप्टर नंबर नाइन, धातु एवं धातु कर्म के बारे में, जिसमें से हम जो है डिस्कस करने वाले हैं जो है आज बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन, जो कि क्या है बच्चों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, साथ ही साथ जो आपके जितना भी आपको जनरल अवेयरनेस है, जनरल नॉलेज है, और आप जहां रहते हो, जिस स्थान में रहते हो छत्तीसगढ़ में, उसके बारे में आपको जानना बहुत जरूरी है, जिसको आज हम पढ़ने वाले बच्चों क्या पढ़ने वाले हैं, छत्तीसगढ़ में पाया जाने वाली अयस्क। छत्तीसगढ़ में क्या क्या अयस्क पाया जाती है और कहाँ कहाँ पाया जाते हैं बच्चों, इसका आज हम पूरा डिटेल्स अध्ययन करेंगे बच्चों। तो आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए। आज हम देखने वाले हैं कि कहाँ आपके राजनांदगांव से लेकर आपके बस्तर तक क्या क्या पाया जाता है, कौन कौन सा अयस्क पाया जाता है, इस सब का हम लोग क्या करने वाले हैं बच्चों, चर्चा करने वाले हैं। आप लोग बिल्कुल अपना मगज, अपना दिमाग, अपना क्या है अवेयरनेस बिल्कुल इस वीडियो में लगा के रखिए बच्चों, क्योंकि आपको जरा से भी आपको बोर नहीं लगेगा ये, और आपके नॉलेज के लिए बहुत ज़रूरी है बच्चों ये वीडियो, है ना। तो आप इसको बहुत अच्छे से एंड तक देखिए और याद रखिए ये जो है आपका जनरल अवेयरनेस तो बढ़ाएगा, साथ ही साथ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों। तो चलो हम ये प्यारा प्यारा लेक्चर और आपका क्या सफ़र जो है, सफ़र जो है इसको स्टार्ट करते हैं कहाँ की ओर, छत्तीसगढ़ में पाई जाने वाली अयस्क की ओर बच्चों, ओर्स इन छत्तीसगढ़। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो उसको जानने से पहले बच्चों, छत्तीसगढ़ में क्या क्या पाया जाता है अयस्क, उसको जानने से पहले कुछ ब्रीफ समरी टाइप देख लेते हैं कि अयस्क क्या होती है और अयस्क के क्या क्या हम लोग देख सकते हैं, उसका नाम देख सकते हैं, अयस्क का प्रकार देख सकते हैं और उसका रासायनिक सूत्र। रसायन की एक शाखा है बच्चों, तो हमें रासायनिक सूत्र तो देखना जरूरी है, है ना। तो हम देखते हैं, हमें सबसे पहले पता चल रहा है बच्चों, क्या हमें पता चलता है ऑक्साइड के बारे में, है ना। तो अयस्क का एक, एक प्रकार है ऑक्साइड, दूसरा है कार्बोनेट, तीसरा क्या है बच्चों सल्फाइड, और चौथा है सल्फेट, ठीक है। अब इन जो है ऑक्साइड जो है जो दिख रहा है उसका कुछ कुछ नाम है। तो देखो ऑक्साइड के अंतर्गत मैं देखूंगा अगर बच्चों तो मुझे क्या पता चल रहा है, एक है हेमेटाइट, एक है मैग्नेट मैग्नेटाइट और दूसरा है बॉक्साइट, और एक और क्या, क्या है कैसेटेराइट, और लास्ट में मिल रहा है आपको क्या डोलोमाइट। ये भी किसका प्रकार है बच्चों, ऑक्साइड का जो अयस्क है उसके प्रकार में मैं देख लिया, उसके नाम में क्या क्या दिखा, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, बॉक्साइट, कैसेटेराइट और डोलोमाइट। और इसका बारी बारी से रासायनिक सूत्र देख सकते हैं। क्या देखते हैं, हेमेटाइट है उसका रासायनिक सूत्र क्या होता है सर, Fe2O3 होता है। और जो आपका मैग्नेटाइट है उसका क्या होता है, Fe3O4 है। अब Fe2O3, Fe3O4, देखो इसमें ऑक्सीजन तीन है, इसमें ऑक्सीजन चार है ना भाई, नाम बदल गया है ना, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। सर ये तो सेम ही दिख रहा है, हाँ ये सेम ही है। तो ये देखो हेमेटाइट और मैग्नेटाइट तो सुनकर आपको लगेगा कि ये लोहे का है, हाँ तो ये लोहे का ही है, लोहे का ही अयस्क है, लेकिन फिर भी आपको इस रासायनिक सूत्र में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए, है ना बच्चों, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। फिर बॉक्साइट में क्या होता है, एल्यूमिनियम का दो, देखो एल्यूमिनियम का दो मात्रा दिख रहा है, ऑक्सीजन का तीन मात्रा और H2O दिख रहा है आपको टू एच टू ओ, ठीक है। ये किसका है? बॉक्साइट का है। साथ ही साथ cassiterite S N O two, dolomite M G C O three, calcium carbonate C A C O three. अब ये तो हुआ किसका चर्चा कर लिया हमने, हमने चर्चा कर लिया ऑक्साइड का। ऑक्साइड का विवरण जो है हमने पांच देखा, इसमें पांच जो है अयस्क देख लिया, उसमें उसके अंदर उसका क्या देख लिया, रासायनिक सूत्र देख लिया, अयस्क का सूत्र देख लिए। अब, अब हम देखने वाले कार्बोनेट के बारे में। अब इस कार्बोनेट को देखो क्या क्या है, लाइमस्टोन, चूना पत्थर, ठीक है सर। फिर कैलेमाइन, फार्मूला देख लो, कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3 और zinc carbonate ZnCO3, clear. फिर सल्फाइड में क्या देखूंगा मैं, सल्फाइड में देख लिया आयरन पायराइट FeS2 और कॉपर पायराइटिस जिसे क्या बोलूंगा CuFeS2, CuFeS2, ठीक है बच्चों। एस मतलब सल्फर को बताता है ना सल्फाइड में। फिर लास्ट में सल्फेट में क्या आ जाएगा, जिसको बताया था मैं जिप्सम के बारे में आपको चर्चा ही किया था मैं, जिप्सम, जिप्सम क्या कैल्शियम सल्फेट रहता है, उसको एक हमने बात किया था plaster of Paris CaSO4 half H two O के बारे में, और वो आपका जो डाईहाइड्रेट है क्या होता है, जिप्सम होता है C S O four two H two O, ठीक है बच्चों। तो ये हमने थोड़ा बहुत जानकारी ले लिया था किसके बारे में, ऑक्साइड, कार्बोनेट, सल्फाइड और लास्ट में हमने डिस्कस किया सल्फेट के बारे में। ये सब पता चल गया बच्चों। अब हम देखते हैं कि हमारे इस छत्तीसगढ़ में, हमारे ये आपके पावन भूमि में छत्तीसगढ़ में कहाँ कहाँ क्या क्या पाया जाता है और कौन सा अयस्क का जो है कितने मात्रा में पाया जाता है, उसका थोड़ा बहुत हम लोग आप चर्चा करने वाले बच्चों। ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन जितना करेंगे सफिशिएंट करेंगे बच्चों, आपको नॉलेज बढ़ाने के लिए और आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझने के लिए ये लेक्चर आपको बना हुआ है, आपको देखना है बच्चों, ठीक है। तो चलो देखते हैं। तो अब छत्तीसगढ़ का नक्शा देख लीजिए, छत्तीसगढ़ का जो लेटेस्ट नक्शा है, है ना, आपको देखकर क्या पता चलता है सर, जो आपको कोरिया सूरजपुर से लेकर आपका सुकमा तक है ना, उसमें हमें कितना आपको क्या मिल रहा है, लौह अयस्क से लेकर जितना भी और अयस्क का है आपका अभ्रक, अभ्रक और आपका देख लो, आपको चर्चा भी कर लेते हैं इसका। अभ्रक से लेकर मैं बोल रहा था, अभ्रक से लेकर हेमेटाइट, ये जो है हेमेटाइट अभ्रक जो है वो जो है आपका कहां से बच्चों, वो जो है यहां से लेकर यहां तक, मतलब जो आपको नॉर्थ से लेकर साउथ तक कहां कहां पाया जाता है और कितना पाया जाता है, इस पर अभी हम लोग चर्चा करने वाले बच्चों, ठीक है। तो आपको तो पता है, ये आपको क्या बोल दूंगा मैं, आपको तो पता है, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, तो नॉर्थ से लेकर साउथ तक है ना, और ईस्ट से लेकर वेस्ट तक, जितना भी आपका क्या है बच्चों, जितना भी आपका अयस्क है वो कैसे पाया जाता है, इस पर हम लोग नक्शा देख देख कर हम लोग चर्चा करने वाले बच्चों, ठीक है। किस प्रकार कारखानों से बनाया जाता है, किस प्रकार, ये सब का हम लोग डिस्कस तो कर ही चुके थे, ठीक है। कोयला कैसे दिखता है, अयस्क कैसे दिखता है, हम लौह अयस्क को बनाने, बनाने के टाइम में देखना पड़ता है कि किस प्रकार दिखता है, तो हमें पता चलता है कि इस प्रकार दिखता है। कारखाने का यूज होता है, कोयला ही देखते, ग्रेफाइट देखते हैं, है ना। और कैसे इसका खनन विधि होता है, खनन के बाद कैसे उसको साफ कर, साफ किया जाता है, है ना। ये सब पूरा प्रोसेस होता है कारखाने में बच्चों। कैसे आपका निर्माण होता है उस सब के पीछे ये सब हुआ, हुआ करता है बच्चों, जो कि हमने डिस्कस कर लिया था बच्चों। तो आज हम देख रहे हैं कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो उस पर हम चलने वाले हैं। तो हमें क्या पता चलता है बच्चों, हमें पता चलता है कि जो हेमेटाइट है, है ना, कि जो आपका हेमेटाइट है वो कहाँ पाया जाता है बच्चों, हेमेटाइट जो है मुख्य रूप से दंतेवाड़ा में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? दंतेवाड़ा के बैलाडीला में पाया जाता है। अगर आपको लोहा चाहिए बच्चों तो आपको सबसे पहले कहाँ जाना पड़ेगा? दंतेवाड़ा बैलाडीला के क्षेत्र में जाना पड़ेगा बच्चों, तब जाके आपको लोहा मिलेगा। साथ ही साथ आपको और कहाँ मिलेगा? बस्तर, जो साउथ साइड है आपका, छत्तीसगढ़ के साउथ साइड है, वो उधर आपको साउथ साइड देख लीजिए आपका, है ना, साउथ साइड आप जा, यहाँ जाएंगे दंतेवाड़ा बस्तर साइड, आपको क्या मिलेगा? लौह अयस्क मिलेगा बच्चों। हेमेटाइट का जो है वो आपको पूरा उधर भंडारण जो है उधर ज्यादा है। अभी हम चर्चा करने वाले हैं, हमें ये पता चलेगा कि ये जो आपका, आपका जो दंतेवाड़ा इलाका है, जो बैलाडीला क्षेत्र है बच्चों, वहां क्या है, थोड़ा डिटेल्स देख लेते हैं। यहाँ का क्या पता चलता है सर कि देश के लौह अयस्क में छत्तीसगढ़ का कुल भंडारण 21.60% तक है। कहां बच्चों, कहां? बैलाडीला में, ठीक है। दंतेवाड़ा के बैलाडीला में ही देखो, बैलाडीला में क्या पाया जाता है? 1343.53 मिलियन टन पाया जाता है, है ना। तो छत्तीसगढ़ में मुख्य रूप से आपका ज्यादा मात्रा में कहां पाया जाता है? बैलाडीला और दंतेवाड़ा में पाया जाता है, ठीक है। देश के लौह अयस्क में छत्तीसगढ़ का कुल भंडारण इतना है, बैलाडीला में सबसे ज्यादा है, और यह देश का पांचवें स्थान। और कितना मिलियन टन है बच्चों भंडारण यहाँ का? 4858 मिलियन, मतलब चार हजार आठ सौ अंठावन मिलियन टन जो है छत्तीसगढ़ में ही भंडारण है। और आपको बैलाडीला जो दंतेवाड़ा के बैलाडीला क्षेत्र में तेरह तिरालीस दशमलव पांच तीन, मतलब क्या तेरह सौ तिरालीस दशमलव पांच तीन मिलियन टन जो है सिर्फ और सिर्फ डेवलपमेंट कौन करता है बच्चों, उसका डेवलपमेंट कौन करता है, उत्पादन कौन करता है? दंतेवाड़ा के बैलाडीला के क्षेत्र में, जो कि कैसा दिखाई देता है, ये जो है लौह अयस्क का जो निकालने का एरिया है बच्चों, बैलाडीला का ये क्षेत्र है, यहाँ पर ही क्या होता है, लौह अयस्क का पूरा प्रोसेस कैसे निकलता है, ये सब प्रोसेस यहाँ होता है बच्चों। ये आउटलाइन अभी हम देख लेते हैं, है ना, ऊपर से देख लो कैसे दिखता है। तो यहाँ पर जो है पूरा आयर-, आपका आयरन का पूरा सब चीज प्रोसेस यहाँ होता है, लौह अयस्क से लेकर आपको हर चीज उसको प्रोसेस, आपको सांद्रण, भर्जन, ये सब का खुदाई उदाई करके सब चीज प्रोसेस होता है बच्चों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं क्या कि हमें और क्या पता चला था सर, हमें ये पता चला था कि जो आपका कांकेर, नारायणपुर है ना, इन सभी क्षेत्रों में भी नारायणपुर, रायपुर, कबीरधाम, महासमुंद, गरियाबंद और राजनांदगांव जैसे सभी क्षेत्रों में आपको क्या मिलता है, हेमेटाइट मिलता है, लोहे का अयस्क मिलता है बच्चों, ठीक है। और उसके बाद बॉक्साइट कहाँ मिलता है, बॉक्साइट आपको सरगुजा मिलेगा, कोरबा, जशपुर, कांकेर, बस्तर, कबीरधाम, बलरामपुर और कोंडागांव में आपको क्या मिलेगा बच्चों, बॉक्साइट मिलेगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया। अब लाइमस्टोन, चूना पत्थर, इसका भी मात्रा आपको छत्तीसगढ़ में मिलेगा बच्चों, और इसका भी हमें डिस्कस करने वाले कि ये कहाँ पर पाया जाता है। तो छत्तीसगढ़ में मेनली ये बलौदा बाजार में पाया जाता है बच्चों। कहाँ पाया जाता है, बलौदा बाजार में। उसके साथ ही साथ कहाँ मिलता है, सुकमा, बेमेतरा, बस्तर, रायपुर, रायगढ़, जांजगीर चांपा, कबीरधाम, बस्तर, बिलासपुर, है ना, बस्तर डबल हो गया, दुर्ग और राजनांदगांव के एरिया जो है लाइमस्टोन जो है, चूना पत्थर जो है वह कहाँ मिलता है, मुख्य रूप से इन सभी जिलों में मिलता है। अगर उसको देखा जाए तो हमें पता चलता है सर कि इसका जो है क्या होता है, सीमेंट उद्योग में इसका सबसे ज्यादा यूज होता है और लौह इस्पात के संयंत्र में यूज किया जाता है, ठीक है, लाइमस्टोन में करते हैं। और मैं कहाँ पाया जाता बोला था मैं, बलौदा बाजार में सबसे ज्यादा पाया जाता है। बलौदा बाजार के किस एरिया में पाया जाता है सर, तो अब देखिए आपको पता चलेगा कि यह जो है सबसे ज्यादा मुख्य रूप से झीपन करही करके एक एरिया होता है। कहाँ, बलौदा बाजार जिला के झीपन करही करके जो एरिया, एरिया है वहां सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है बच्चों, लाइमस्टोन पाया जाता है, चूना का पत्थर पाया जाता है, चूना पत्थर पाया जाता है। कहाँ कहाँ बच्चों, बलौदा बाजार जिले के झीपन करही नाम के एक जगह है जहां सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है छत्तीसगढ़ में, लाइमस्टोन पाया जाता है। छत्तीसगढ़ का कुल भंडारण 5.31% है और उत्पादन कितना करता है यहाँ, 11.70% करता है, ठीक है बच्चों। और, और क्या समझ में आता है, इस इलाके में तो पाया जाता है सबसे ज्यादा, उसके बाद भी आपको पता चलेगा कि रवान, हिरमी, सोनाडीह जैसे क्षेत्र है जो बलौदा बाजार जिला में स्थित है, वहां क्या पाया जाता है, लाइमस्टोन पाया जाता है, जिसका उपयोग आप क्या करते हो बच्चों, सीमेंट बनाने में किया जाता है। और साथ ही साथ रायपुर के अंतर्गत, हमारा रायपुर जो सिटी है उनके अंतर्गत जो रहने वाले क्या है एरिया कि जैसे कि तिल्दा है, मांडर है, बैकुंठ है, है ना, इत्यादि क्षेत्रों में हमें क्या मिलता है, सीमेंट फैक्ट्री मौजूद है, सीमेंट फैक्ट्री मिलता है, वहां लाइमस्टोन पाया जाता है, ठीक है बच्चों, समझ में आया, यहाँ तक समझ में आया। तो इस प्रकार हमें ये चीज समझ में आ गया कि कैसे जो आपका छत्तीसगढ़ है वो कैसे खनिज संपदा की दृष्टि से क्या है बच्चों, खनिज संपदा से भरपूर है। तो हमें दो, दो चीज का डिस्कस कर, करना था, हम कर लिए। साथ ही साथ और देख लेते हैं ये जो रवान का जो आपका ये है कारखाना, वो आपको दिखाई दे रहा है बच्चों, कारखाना जो दिख रहा है, है ना, वो क्या है आपका, कैसे वहां का रावण सीमेंट का जो वर्क होता है, ये सब का थोड़ी सी डायग्राम टाइप है जिसको आप देख सकते हैं। तो हथबंद में स्थित है जो, है ना, ठीक है, अल्ट्राटेक सीमेंट के ही है वो प्लांट, ठीक है बच्चों। अब आगे बढ़ते हैं, हमें क्या पता चलेगा <clears throat> हमें ये पता चलेगा कि जो बलौदा बाजार है बच्चों, वहाँ सोना भी पाया जाता है। चलो देख लेते हैं कहाँ कहाँ और सोना है। तो लाइमस्टोन का डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब डोलोमाइट भी पाया जाता है बच्चों। डोलोमाइट कहाँ कहाँ पाया जाता है देख लो। डोलोमाइट जो है सर वो जो है दुर्ग, कबीरधाम, बिलासपुर, बलौदा बाजार, सक्ती, जांजगीर चांपा, बेमेतरा और बस्तर में पाया जाता है। उसी के साथ साथ जो अलेक्जेंड्राइट है, है ना, वो भी कहाँ पाया जाता है? रायपुर के देवभोग एरिया में। देवभोग जो है किधर एरिया बच्चों? देवभोग जो है आपका गरियाबंद इलाका पड़ता है, उधर आप जाएंगे तो आपको क्या मिलेगा? आपको अलेक्जेंड्राइट मिलेगा। साथ ही साथ कैसेटेराइट, ये भी दंतेवाड़ा और बस्तर में मिलता है। कोरंडम ये कहाँ मिलेगा बच्चों? दंतेवाड़ा, सुकमा और बीजापुर में मिलेगा, ठीक है। उसी प्रकार आपका जो सोना है जिसके बारे में अभी डिस्कस करने वाला था, वो कहाँ मिलेगा? रायपुर, कांकेर, रायगढ़, महासमुंद और बस्तर जिला और साथ ही साथ बलौदा बाजार में। जो कि बलौदा बाजार में किस किस एरिया में मिलता है बच्चों? सोना खान, नाम से स्पष्ट है क्या? सोना खान। बलौदा बाजार के सर्वाधिक, बलौदा बाजार में सर्वाधिक मात्रा में सोना भी पाया जाता है। और सोना कहाँ कहाँ पाया जाता है बलौदा बाजार में? सोना खान, बाघमारा, राजदेवरी स्थानों में भी मिलता है। कहाँ? बलौदा बाजार जिला के अंतर्गत सोना खान, बाघमारा, बाघमारा बोलते हैं, और राजदेवरी, और इन स्थानों में क्या मिलता है? सोना मिलता है बच्चों। साथ ही साथ राजनांदगांव जिला, राजनांदगांव जिला के अंतर्गत जो टप्पा क्षेत्र है बच्चों, क्या क्षेत्र है? टप्पा क्षेत्र, नाम याद रखना। और पीपर कछार करके जो एरिया है वहां भी क्या मिलता है बच्चों? वहां भी सोना पाया जाता है। सोना जो है कॉस्टली चीज है, आपको तो पता है। और कहाँ कहाँ पाया जाता है? अगर आपको सोना का क्या करना है बच्चों, सोना खोजना है तो आप यहाँ जा सकते हैं, ठीक है। सोना खोजना है, नहीं सर हमें सोना नहीं खोजना है, हमें सोना क्या करना है, हमें पहनना है। तो उसके लिए मेहनत करिए, पढ़िए लिखिए और एक अच्छे पोस्ट में जाइए, अच्छे स्टार्टअप चालू करिए, अच्छे बिजनेसमैन बनिए, फिर सोना इजीली खरीदिए। चलो आगे बढ़ते हैं। हमें क्या पता चलता है बच्चों कि सर जो जितना भी छत्तीसगढ़ में एरिया था हमने वहां का डिस्कस कर लिया किसके किसके बारे में कि कहाँ कहाँ खनिज संपदा पाई जाती है। और एक क्या बच गया था, ये जो अभ्रक है वो अभ्रक कहाँ पाया जाता है बच्चों? अभ्रक जो है वो मुख्य रूप से रायपुर, बस्तर, सरगुजा और जशपुर जिला के अंतर्गत पाया जाता है। तो ये रहा हमारा क्या बच्चों, ये जो था वो हमारा कहाँ कहाँ कितना लौह अयस्क से लेकर कौन कौन से अयस्क जो है किस जिला में पाया जाता है, इसका हमें डिस्कस करना था बच्चों, जो कि हमने कर दिया बच्चों। तो उम्मीद है बच्चों आपको ये समझ में आया होगा कि और कहाँ कहाँ हमारे छत्तीसगढ़ में कौन कौन सा आपका खनिज संपदा जो है कितनी मात्रा में पाया जाता है, इसका हमने डिस्कशन कर लिया बच्चों। थोड़ा सा हमें दो तीन एग्जांपल लेना पड़ा कि जैसे लाइमस्टोन कहाँ पाया जाता है, लोहा कहाँ पाया जाता है, है ना। तो इसी प्रकार आप नॉलेज के लिए आप अगर आपको जानना है बच्चों और इसके बारे में ज्ञानवर्धन आपको जानकारी लेना है तो आप हमसे जुड़ सकते हैं बच्चों। हम जो है हम जो है अभीप्सा टीम है, हमारा एक अभीप्सा टीम है बच्चों, जो कि ई लर्निंग ऐप है। आप गूगल प्ले स्टोर में जाइए और अभीप्सा ऐप डाउनलोड करिए बच्चों और हमसे जुड़ जुड़ सकेंगे आप। और आप साथ ही कक्षा 9वीं से कक्षा 12वीं तक के बच्चों, जितने भी हिंदी मीडियम के छात्र छात्रा हैं, उन सब के लिए हमारे अभीप्सा एप्प में पूरे विडियो लेक्चर अवेलेबल है बच्चों। और आप जो है हमसे जुड़ेंगे, साथ ही साथ आपको ज्ञानवर्धन जानकारी से लेकर करियर काउंसलिंग तक की सभी आपका क्या करेंगे, कोई कार्यक्रम जितना भी है वो आपके नज़दीकी स्कूलों में भी हमारे द्वारा कराया जाता है बच्चों। और साथ ही साथ आपका बौद्धिक विकास के साथ साथ क्या किया जाता है, क्विज भी रखा जाता है और क्विज जो है आपका विडियो लेक्चर भी अवेलेबल है। किसमें बच्चों? अभीप्सा एप्प में बच्चों। किसमें? अभीप्सा एप्प में। तो आप जो है हमसे जुड़ सकते हैं बच्चों, और यहाँ पूरे अनुभवी टीचर से आपको सीखने को मिलेगा बच्चों। तो आप हमसे जुड़िए और ऐसी ही ज्ञानवर्धन बातों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए बच्चों।